चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उसकाम में लगा हूं लिए एक विशेश बात कहना चाहता हूं कई विदेशी कंपनियां हमारे देश की माताओं बहनों के लिए गर्ब निरोधक उपाए बेचती हैं कॉंट्रासेप्टिप्स पिल्स के रूप में बेचे जाते हैं गोलियों के रूप में बेचे जाते हैं और उनके कुछ अलग-अलग नाम है नौरप्लेंट है डिपो प्रवेरा है फिर आई पिल है फिर ए पिल है ऐसी करके माताओं के बहनों के लिए contraceptives बेचे जाते हैं और मैंने जब इनके बारे में जानने की कोशिश की और इसके बारे में दुनिया भर से आंकड़े निकाले तो मुझे इतना दुख हुआ, तकलीफ हुआ कि जिन देशों की ये कमपनिया है उन देशों की माताओं बहनों को वो कभी नहीं बेचते भारत में लाकर वो बेच रहे हैं जैसे हमारे देश में माताओं बहनों के लिए डिपो प्रवेरा नाम का एक तकनीक है जो इन्होंने बनाई है कॉंट्रसेप्शन के लिए, गर्व निरोधन के लिए वो अमेरिका की कमपनी है कमपनी का नाम है अबजोन ये कमपनी को अमेरिका की सरकार ने बंद किया हुआ है बेन किया हुआ है कि वो डिपो प्रवेरा को अमेरिका में नहीं बेच सकते तो उन्होंने नहीं बेचा और डिपो प्रवेरा का उत्पादन करके वो भारत में ले आए, भारत सरकार से उन्होंने एग्रिमेंट कर लिया, अब यहाँ धडले से बेच रहे, यह इंजेक्शन के रूप में भारत की माताओं को दिया जा रहा है, और भारत के बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स के डॉक्टर, यह इंजेक्शन माताओं बेहनों क ज़्यादातर महावारी का जो चक्र है, मासिक चक्र है, वो पूरा बिगाड़ देता है यह डिपोप्रवेरा, और अंत में उनके गरभाशे में कैंसर कर देता है, और उन माताओं बेहनों की मौत हो जाती है, कई बार माताओं बेहनों को पताई नहीं चलता, कि वो किसी के पास गए थे, डॉक्टर ने उनको वो इंजेक्शन लगा दिया डिपोप्रवेरा का, बताया नहीं उनको, और उनको कैंसर हुआ और वो मर गए, बिना बताए हमारी माताओं बेहनों के ऊपर परिक्षण इस दवाका किया गया, और बिना बताए पूरे देश में इसको धडले से बेचा जा रहा है, पता नहीं कितने लाग कितनी करोड माताओं बेहनों को ये लगवा दिया गया, और उनकी ये हालत हो रही है, इसी तरह से हमारे देश में एक कॉंट्रासेप्शन के लिए, नेट इन नाम की एक उन्होंने टेक्नालोजी लाई है, पूश ग्रंथी के हार्मोन का सिक्रिशन है, वो पूरी तरह से डिस्बैलेंस हो जाता है, असंतुलित हो जाता है, और माताओं बेहने बहुत परेशान होती है, जिनको ये नेट इन दिया जाता है, इसी तरह से आर यू 496 नाम की एक उन्होंने टेक्नीक लाई है, फिर बहुत बड़ी तकलीफ ही आती है, कि ये जितने भी कॉंट्रसेप्शन की चीज़ें माताओं बेहनों को दी जाती है, यूट्रस की गरभाशय की माश पेशियां एकदम ढीली पड़ जाती है, पूरा मासिक चक्र उनका गड़बडा जाता है, अक्सर माताओं बेहने मासिक समय में बेहोश हो जाती है, इतना दर्द होता है उनके शरीर में, लेकिन उनको ये मालूम नहीं होता, कि उनको वो कॉंट्रसेप्टिफ दिया गया, उसके कारण ये हो रहा है, और हजारों करोड रुपाई की लूट मार इस देश में, विदेशी कंपनियों के दुआरा हो